गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में कालिदास का जीवन परिचय और उसके द्वारा लिखित ग्रंथों के बारे में पढ़ेंगे। तो कालिदास के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलें और आप एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो देखिएगा, हम पढ़ते हैं कालिदास का जीवन परिचय। कालिदास संस्कृत भाषा के सर्वश्रेष्ठ कवि एवं नाटककार हैं। दुर्भाग्यवश इनकी तिथि के विषय में गहरा मतभेद है। इस संबंध में कुछ प्रमुख मत इस प्रकार से हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। डॉक्टर हॉर्नले आदि कुछ विद्वान कालिदास को छठी शताब्दी ईस्वी में मालवा के शासक यशोधर्मन् का राजकवि बताते हैं। कीथ भंडारकर, वी वी वामन, शिवराम शिवराम आप्टे, बलदेव उपाध्याय आदि विद्वानों का विचार है कि कालिदास ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में हुए। मालवा के राजा विक्रमादित्य के समकालीन थे, जो मालवा अथवा विक्रम संवत सत्तावन ईसा पूर्व का संस्थापक था। ठीक है, कालिदास के काल के विषय में जो भी विभिन्न मत प्रतिपादित किए गए हैं उनमें गुप्तकाल में कालिदास को रखने का मत सबसे अधिक समीचीन प्रतीत होता है। उनकी रचनाओं में जिस शांति और समृद्धि का चित्रण मिलता है वह चंद्रगुप्त द्वितीय के समय के विषय में सबसे उपयुक्त लगती है। कालिदास हूणों के आक्रमण से परिचित थे। उनके ग्रंथों में गुप्त सम्राटों के नाम प्रच्छन्न रूप में मिलते हैं तथा उनकी कविता का प्रभाव मंदसौर लेख जो चार सौ तिहत्तर ईस्वी का है पर स्पष्टतः दिखाई पड़ता है। कालिदास द्वारा वर्णित सामाजिक शांति एवं वैभव की पुष्टि गुप्तकाल के चीनी यात्री फाहियान के विवरण से भी हो जाती है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए अधिकांश इतिहासकार उन्हें चंद्रगुप्त द्वितीय का ही दरबारी कवि मानते हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कालिदास किसके दरबार में, किसके दरबारी कवि थे? वो थे चंद्रगुप्त द्वितीय के काल के। ठीक है, कालिदास द्वारा रचित ग्रंथ देखिएगा ऋतुसंहार। यह कालिदास की प्रथम रचना है। इसमें सर्व श्रेष्ठ काव्य कला का प्रदर्शन नहीं मिलता, जिसके कारण कुछ विद्वान इसे कालिदास की रचना स्वीकार करने में संदेह करते हैं, किंतु इस प्रकार की मान्यता उचित नहीं है। वस्तुतः इसकी रचना कालिदास ने अपरिपक्व आयु में की होगी। तो ऋतुसंहार। फिर अगला आता है मेघदूत। यह कालिदास का दूसरा खंडकाव्य है जो दो भागों में विभक्त है, पूर्व मेघ तथा उत्तर मेघ। इसमें धनपति कुबेर के साप से निर्वासित रामगिरी पर्वत पर निवास करने वाले एक यक्ष द्वारा वर्षा के आरंभ में मेघ द्वारा अलकापुरी में निवास करती हुई अपनी विरह विधुरा कांता के पास संदेश भेजे जाने का मनोरम वर्णन प्राप्त होता है। यह वियोग श्रृंगार की अत्युत्कृष्ट रचना है, जिसमें कालिदास की परिपक्व बुद्धि एवं उच्चतम काव्य प्रतिभा का निदर्शन हुआ है। इस काव्य की करुणा अत्यंत ही मर्मस्पर्शी है। तो दो हमने पढ़े भी कालिदास के ग्रंथ, ऋतुसंहार, मेघदूत, फिर अगला आता कुमार संभवम। यह सत्रह सर्गों का महाकाव्य है, जिसमें शिव और पार्वती के पुत्र कुमार कार्तिकेय के जन्म की कथा वर्णित है। इसमें प्रथम आठ सर्गों को ही कालिदास की रचना माना जाता है। काव्य सौंदर्य की दृष्टि से ये ही उत्कृष्ट माने जाते हैं। बाद में सर्गों का काव्य कौशल अपेक्षाकृत हीन है। ये किसी सामान्य कवि द्वारा विरचित प्रेक्षेप मात्र प्रतीत होते हैं। इसमें कालिदास की कविता का चमत्कार देखने को मिलता है। पार्वती की कठोर तपस्या, शिव की समाधि, रीति विलाप आदि वर्णन अतीव सजीवता के साथ किए गए हैं। हिमालय की छटा का वर्णन भी उच्च उच्चतम कोटि का है। आठवें सर्ग का रति वर्णन सौंदर्य प्रेमियों के मन को मोह लेता है। वर्णन शैली अत्यंत ही मनोहर है। ठीक है, अगला आता है रघुवंश। यह कालिदास का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य है, जिसमें 19 सर्ग हैं। इसमें दिलीप से लेकर अग्निवर्ण तक 40 इक्ष्वाकुवंशी राजाओं का चरित्र चित्रण अत्यंत उत्कृष्टता एवं कुशलता के साथ किया गया है। दसवें से पंद्रहवें सर्ग तक राम के चरित्र का वर्णन अत्यंत विस्तारपूर्वक किया गया है। इस महाकाव्य में श्रेष्ठ काव्य की सभी विशेषताएँ अपने सर्वोत्तम रूप में प्रकट हुई हैं। प्राय सभी रसों का पूर्ण परिपाक इसमें मिलता है। रघुवंश ने केवल कालिदास का अपितु संपूर्ण संस्कृत वांग्मय का सर्वोत्कृष्ट महाकाव्य है। ठीक है। मालविकाग्निमित्रम यह कालिदास का प्रथम नाटक है, जिसमें पाँच अंकों में पुरूरवा तथा उर्वशी के परिणय कथा का वर्णन मिलता है। यह आख्यान ऋग्वेद तथा शतपथ ब्राह्मण में उल्लेखित मिलता है। इस प्राचीन वैदिक आख्यान में कुछ परिवर्तन कर इसका रमणीय नाटकीय चित्रण प्रस्तुत कर लिया है। पुरूरवा एक उपकारी शासक है। वह राक्षस से उर्वशी नामक एक अप्सरा का उद्धार करता है। उर्वशी उसके अलौकिक रूप पर मुग्ध होकर कई शर्तों के साथ उससे विवाह करना स्वीकार करती है। पुरूरवा उसके वियोग में पागल बनकर जंगलों में मारा मारा फिरता है। पुरूरवा के प्रेम एवं उसकी भावनाओं का चित्रण मार्मिकता के साथ प्रस्तुत किया है। अभिज्ञान शाकुंतलम यह महाकवि की सर्वोत्कृष्ट रचना है, जिसे जिस जिस, जिसे न केवल भारतीय अपितु पूरे विश्व साहित्य में अत्यंत गौरवपूर्ण स्थान प्राप्त है। भारतीय आलोचकों के मतानुसार काव्य में नाटक सुंदर होता है तथा नाटकों में शाकुंतलम सुंदर है। काव्येषु नाटकम रम्य है तत्र रम्या शकुंतला। ठीक है। अभिज्ञान शाकुंतलम में कुल सात अंक हैं, जिनमें हस्तिनापुर के राजा दुष्यंत तथा कण्व ऋषि की पालिता कन्या शकुंतला के मिलन, वियोग तथा पुनर्मिलन की कथा का नाटकीय चित्रण अत्यंत सजीवता एवं कमनीयता के साथ किया गया है। इसका कथानक महाभारत के आदि पर्व से लिया गया है, किंतु कालिदास ने मूल कथा में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन कर उसे अत्यंत रोचक बना दिया है। कथानक का सारांश इस प्रकार है। हस्तिनापुर के राजा दुष्यंत आखेट करते हुए कण्व ऋषि के आश्रम में जाते हैं, जहाँ शकुंतला से उनका मिलन होता है। वह वहाँ कुछ समय रुक जाते हैं। राजा तथा शकुंतला का समागमन गमन समागम होता है। उसे अपनी अंगूठी देकर वह अपनी राजधानी वापस लौट आते हैं। शकुंतला उनके वियोग में खिन्न बैठी रहती है। एक दिन दुर्वासा ऋषि आश्रम में जाते हैं, किंतु शकुंतला दुष्यंत के विषय में निरंतर चिंतनशील होने के कारण उनका अतिथि सत्कार नहीं करती। क्रोध युक्त दुर्वासा उसे शाप देते हैं कि दुष्यंत के विषय में निरंतर चिंतनशील होने के कारण उनका अतिथि सत्कार नहीं करती। क्रोधयुक्त दुर्वासा उसे शाप देते हैं कि दुष्यंत उसे भूल जाएगा। कण्व ऋषि तीर्थ यात्रा से वापस आने के बाद सारा वृत्तांत जानकर हर्षित होते हैं। वे शकुंतला को गौतमी तथा अपने दो शिष्यों सारद्वत और सारंगरव के साथ हस्तिनापुर भेजते हैं। मार्ग में अंगूठी गिर जाती है। उसके बाद एक दिव्य ज्योति उसे स्वर्ग लोक उठा ले जाती है, जहां वह अपनी माता मेनका के साथ मारीच ऋषि के आश्रम में रहने लगती है। वहीं उसे भरत तथा शकुंतला को प्राप्त करता है, जहां उसे विजयश्री मिलती है। लौटते समय वह मारीच के आश्रम में जाकर भरत तथा शकुंतला को प्राप्त करता है तथा दोनों के साथ अपनी राजधानी वापस आता है। मिलन तथा मारीच के आशीर्वाद से नाटक की समाप्ति होती है। शाकुंतला में कालिदास ने संकुतलन सांकुतलन शाकुंतलन में कालिदास ने प्रेम तथा करुणा का अपूर्व सम्मिलन प्रस्तुत किया है। नाटक का चतुर्थ अंक, जिसमें काव्य ऋषि अपने शिष्यों के साथ शकुंतला को शकुंतला को आश्रम से विदा करते हैं, अत्यंत प्रभावपूर्ण एवं करुणोत्पादक है। इसमें काम, धर्म, वासना, कर्तव्य आदि विरोधी गुणों का समन्वय दिखाया गया है। काव्य की मनोदशा तथा शकुंतला को दी गई शिक्षाओं का वर्णन कवि ने अत्यंत मार्मिकता एवं कुशलता से किया है। चतुर्थ अंक के चार श्लोक जिसमें जिनमें उनका वर्णन है, सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं। यहाँ शकुंतला के पति गृह गमन पर कवि ने जैसा करुण चित्रण अंकित किया है, वह अत्यंत ही अन्यत्र दुर्लभ है, यानी अन्य कहीं भी नहीं मिल सकता। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने कालिदास जी के जीवन के बारे में, उनके जो महाकाव्य, लघु काव्य हैं उनके बारे में, नाटकों के बारे में जानकारी प्राप्त की। ऐसे ही और भी जानकारी हम आपको देते रहेंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays से।